बिहार में महागठबंधन की सरकार बनने के बाद जहां विधानसभा अध्यक्ष विजय कुमार सिन्हा को अविश्वास प्रस्ताव दे दिया गया, तो वहीं आपको बतला दें कि उन्हें इस्तीफा भी देना होगा, लेकिन अब तक उन्होंने इस्तीफा नहीं दिया है। तो वहीं आपको बतला दें कि जहां बिहार विधानसभा का विशेष सत्र 24 अगस्त को होने वाला है, तो वहीं इसे लेकर के तैयारियां भी तेज है। लेकिन जहां विजय कुमार सिन्हा ने अभी तक इस्तीफा नहीं दिया है, तो वहीं उनके इस्तीफे को लेकर के राजद के प्रवक्ता Shakti Yadav जमकर बोलते नजर आ रहे हैं। वो क्या कुछ कह रहे हैं, चलिए बतलाते हैं। Shakti Yadav ने कहा कि विधानसभा अध्यक्ष का पद गरिमा का पद होता है। जब कोई नई सरकार बनती है तो उनके खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव लाया जाता है, उन्हें इस्तीफा दे देना चाहिए। बिहार विधानसभा का संचालन नियमावली से बंधा हुआ है। माननीय सदस्य हो, मुख्यमंत्री हो या फिर विधानसभा अध्यक्ष ही क्यों ना हो, सब कोई नियम से बंधे हुए हैं। ऐसे में उन्हें अब तक इस्तीफा दे देना चाहिए। इसी के साथ आपको बतला दें कि उन्होंने यह तक कहा कि जब विधानसभा अध्यक्ष को अविश्वास प्रस्ताव दिया गया है तो फिर आखिर किन कारणों से उन्होंने अब तक इस्तीफा नहीं दिया। उन्हें कुर्सी पर नहीं बैठना, सदन की कार्रवाई को उपाध्यक्ष संचालित करेंगे, तो फिर आखिर वह इस्तीफा क्यों नहीं दे रहे। चार दर्जन से अधिक सदस्यों ने बिहार विधानसभा स्पीकर विजय कुमार सिन्हा के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव लाया है। नियम साफ है कि जब स्पीकर के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव आता है तो 14 दिन के अंदर उन्हें इस्तीफा देना होता है। 24 से सदन की कार्रवाई शुरू हो रही है, ऐसे में उन्हें इस्तीफा दे देना चाहिए क्योंकि उन्हें कुर्सी पर नहीं बैठना है। Bureau, city post live.